रामपूर के तांडा विधानसवा शेतर में नगरपालिका द्वारा भारिस पुलिस दल ने रोड पर हो रहे अतिक्रमन अभ्यान को चला कर अवैत कपजों को खाली करवाया साथ ही कुछ दिन पहले नोटिस भी सभी लोगों को जारी कर दिया गया था कि यह अवैत कपजा आप खुद ही हटवाले नई हटवाने पर भारिस पुलिस दल के साथ अतिक्रमन अभ्यान चलाये जाएगा जिस में आज दुकाने होटल मकानों पर बुल्डोजर चला कर इस दोरान भारिस पुलिस दल मुझूद रहा देखा जाए तो प्रशासन अतिक्रमन के खिलाब भोग सक्त नजर आ रहा है वही सिचाई विभाग के अधिशासी अभियंता एनके सिंग ने बताया कि ताना शेतर में सिचाई विभाग के दो नंबर है गाटा संख्या 16 और गाटा संख्या 1.6 हेक्टियर एरिया लगबग 12 भीगा पर लोगों ने अवैद कबजे किये हुए हैं जो कमेर्शिल एक्टिविटी कर रहे थे लोगों ने वहाँ पर गैरास बनाए हुए थे होटल्स बनाए हुए थे और अवैद रूप से दुकाने बना ली थी बकायदा लोगों को नोटिस भी जारी किये गए थे और कई बार इनको मुनियादी भी कराई गई थी कि आप अपना कबजा खुद हटा ले अन्यता हम प्रशासन की मदद से पुलिस की मदद से कबजे हटवा दिये जाएंगे यहां सरकार की मिनशा बिल्कुल स्पस्ट है कि जहां किसी भी किस्म के अतिक्रमण बरदाश नहीं किये जाएंगे है कि टांडा में हमारे सिचाई वाग के दो नंबर हैं गाटा संक्या सोला गाटा संक्या एक कुल मिला के लगवग पॉइंट सिक्स है रहे एरिया बारे भिगल कर सकते हैं कि उसके लोगों ने बिन-बिन करें कभजे किये हुए थे कमर्सिल एक्टिविटी कर रहे थे गैराइस बनाए हुए थे होटर्स बनाए हुए थे दुपाने बनाए हुए अवैद रूख से हम काफी लंबे समय से इनको ताकीद करते आ रहे थे बकायता नोटिस जारी करके इनको कई बार हमने कहा मुनादी कराई कि आप अपना कभजा हटा ले अधेता हम पुर्शाशन की मदस्ते पुरिस की मदस्ते कभजी हटवा दिये जाएंगे अच्छा बारी उस संक्राइब हटाया जा रहा है इसमें भी कोई विरोध को सामने नहीं आया है विरोध क्यों देखें जो चीजे उनका कुछ अक्तियार होता तो विरोधी भी आते उनको मालूम है कि उनका कोई अक्तियार जमीन पर नहीं जमीन सरकार की है और सरकार की मन्शा बिल्कुल इसक्रस्त है कि हम किसी भी किसिम के अतिकर्म को परदाश सुनी करेंगे मैं सिचाई वाग मरिशा शियर बिनता हूं एनके सिंग